Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, previous year में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर इक्यानवे है एंड दोस्तों इस सीरीज में अन्य महत्वपूर्ण खेल है जिससे कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, उन क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा गया है। एंड दोस्तों, यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे MCQ सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में किन खेलों का उद्भव हुआ? ऑप्शन है वॉलीबॉल व खो खो, तो इसमें तो होगा ही नहीं, वॉलीबॉल अमेरिका में हुआ है, विलियम जी मॉर्गन ने किया है। एंड बी है स्नूकर व बैडमिंटन। तो दोस्तों स्नूकर व बैडमिंटन यहाँ पे उद्भव हुआ है भारत में, बाद में उसका अच्छा से विकास हुआ इंग्लैंड में, बट उद्भव हुआ है भारत में ही। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसके अतिरिक्त कई अन्य खेलों का उद्भव भारत में हुआ है, जैसे कि शतरंज हो गया, खो खो हो गया, कबड्डी हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फार्मूला वन रेसिंग में पीली झंडी किस प्रकार का संकेत करती है? तो फार्मूला वन में जो पीला झंडा होता है वो किस प्रकार का संकेत करता है? वो करता है धीमे होने का संकेत, ठीक है, धीमे होने का संकेत। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। तो फार्मूला वन में रेसिंग में पीली झंडी धीमी होने का संकेत है। दोस्तों जैसा कि फार्मूला वन रेसिंग में चालकों से संवाद तथा उन्हें कोई संदेश देने हेतु सर्किट पर कई मार्शल सर्किट पर कई मार्शल झंडों के साथ उपस्थित रहते हैं। क्या करने के लिए? चालकों में फार्मूला वन रेसिंग में चालकों से संवाद तथा उन्हें कोई संदेश देने के लिए सर्किट पर कई सारे मार्शल होते हैं, वो झंडों के साथ उपस्थित रहते हैं। अब विभिन्न रंगों के झंडों को विभिन्न संकेत देने हेतु ड्राइवरों के समक्ष लहराया जाता है। जैसे कि पीला झंडा खतरे को दर्शाता है, ठीक है, कि इसलिए वो संकेत करता है कि धीमी हो जाओ, धीमे हो जाइए, धीमे होने का संकेत देता है। ठीक है, अगर एक लहराता हुआ पीला झंडा चालकों को धीमे होने का संदेश देता है, ठीक है, अगर एक झंडा लहरा रहा है पीला झंडा तो चालकों को धीमे होने का संकेत देता है, जबकि दो लहराते हुए पीले झंडे यह संदेश देते हैं कि ट्रैक पर कुछ समस्या है। ठीक है, यदि एक पीला झंडा दर्शा लहराता है वो, तो यह संकेत दे रहा है कि चालकों को धीमे होना चाहिए। अगर दो पीला झंडा लहराता है तो वो संकेत देता है कि ट्रैक पर कुछ समस्या है, अतः ड्राइवर निश्चित रूप से रुकने के लिए तैयार रहे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको एक दूसरे से सुमेलित करना है। लिबरो, ए है लिबरो, लिबरो शब्द किसमें प्रयोग होता है दोस्तों? आप सबको पता है वॉलीबॉल में, ए का थ्री हो जाएगा। ठीक है, स्टॉप बोर्ड किसमें प्रयोग होता है दोस्तों? आप सबको पता है साठ फुट में होता है, या साठ फुट किसमें आता है? ट्रैक एंड फील्ड में आता है, तो बी का फोर हो जाएगा। ठीक है, एंड लेट शब्द किससे संबंधित है दोस्तों? लेटू शब्द बैडमिंटन में संबंधित है। ठीक है, तो सी का वन हो जाएगा। एंड फास्ट ब्रेक शब्द किससे रिलेटेड है दोस्तों? बास्केटबॉल से, तो डी का टू हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, रग्बी फुटबॉल में मैदान की अधिकतम लंबाई चौड़ाई होती है तो कितना होता है? 110 से 75 गज। ठीक है, 110 से 75 गज, यानी लंबाई 110 गज और 75 गज चौड़ाई। ठीक है, ठीक है, एंड दोस्तों ये मीटर में हो जाएगा 100 मीटर लंबा एंड 70 मीटर मीटर चौड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेट लिफ्टिंग यानी कि भारोत्तोलन प्रतिस्पर्धा में दो प्रयासों के बीच वजन में वृद्धि कितने से कम नहीं होना चाहिए? तो कितने से कम नहीं होना चाहिए वजन में वृद्धि? दो दशमलव पांच किलोग्राम यानी ढाई kilogram. Option number A correct है। यानी कि दोस्तों वेट लिफ्टिंग प्रतिस्पर्धा में प्रथम सफल प्रयास के बाद उत्तोलक के वजन में पांच किलोग्राम तथा दूसरे सफल प्रयास के बाद ढाई से पांच किलोग्राम की वृद्धि की जा सकती है। ठीक है, की जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो रबर शब्द किससे संबंधित है? ब्रिज से, ठीक है। इसके अलावा उसमें है सफर, रियो, रफ, डमी, ओवर, ठीक है, एंड डायमंड, हॉर्स, क्लब, ठीक है, चिकन, ओवर ट्रिक आदि का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है, स्क्वैश खेल सर्वप्रथम किस देश में खेला गया? तो स्क्वैश सर्वप्रथम किस देश में खेला गया? तो इंग्लैंड में, ठीक है, इंग्लैंड में। इस खेल की सर्वोच्च संस्था है world squash federation, W S F, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी गतिविधि खाली समय में खेले गए खेलों में उपयोग की जाती है? तो कौन खाली समय में खेलने में उपयोग की जाती है दोस्तों? नेट बॉल पास, ठीक है, net ball pass, option number A correct है। नेक्स्ट है, कॉरपोरेशन स्टेडियम स्थित है, तो कहाँ स्थित है? चेन्नई में, ठीक है। चेन्नई में स्थित कॉरपोरेशन स्टेडियम भारत का एक बहुउद्देशीय स्टेडियम है। इसे वर्तमान में नेहरू स्टेडियम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेहरू स्टेडियम दोस्तों, नेहरू स्टेडियम जाना जाता है, जबकि जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम कहाँ है? नई दिल्ली में, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा खेल व्यक्तिगत है? बेसबॉल, ये तो नहीं है दोस्तों, ये तो इसमें नौ खिलाड़ी होते हैं। एंड फेंसिंग में, यह फेंसिंग जो है वो व्यक्तिगत खेल है, ठीक है, जबकि कबड्डी सामूहिक खेल है, सेपक टकरा भी, टकरा भी सामूहिक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फेंसिंग जो है यानी फेंसिंग यानी तलवारबाजी व्यक्तिगत खेल है, एवं बेसबॉल, सेपक टकरा, कबड्डी टीम, कबड्डी ये सब टीम गेम है। बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या नौ होती है प्रत्येक टीम में, जबकि कबड्डी टीम में खिलाड़ियों की संख्या प्रत्येक टीम में सात होती है तथा पांच अतिरिक्त खिलाड़ी होते हैं। एंड सेपक टकरा को किक वॉलीबॉल भी कहा जाता है, ठीक है। सेपक टकरा को क्या बोला जाता है? किक वॉलीबॉल भी बोला जाता है। इसमें सामान्यतः दो टीम होती हैं, ठीक है। अब प्रत्येक टीम में तीन खिलाड़ी होती हैं, ठीक है। क्या है दोस्तों कि सेपक टकरा को किक वॉलीबॉल भी बोला जाता है। इसमें दो टीमें होती हैं और प्रत्येक टीम में तीन खिलाड़ी होते हैं सेपक टकरा में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्फबॉल खेल खेला जाता है। तो कार्फबॉल खेल खेला जाता है केवल पुरुषों द्वारा कि केवल महिलाओं द्वारा कि केवल बुजुर्गों द्वारा कि महिला पुरुष दोनों द्वारा, संयुक्त द्वारा। तो महिला पुरुष संयुक्त द्वारा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। जैसे कि दोस्तों कार्फबॉल एक नेट बॉल और बास्केटबॉल की तरह खेल है, जिसे वर्ष 1901 में एम्स्टर्डम के शिक्षक द्वारा विकसित किया गया था। यह खेल महिला तथा पुरुष के संयुक्त खेल के रूप में विकसित किया गया है। तो दोस्तों ये था कुछ महत्वपूर्ण खेलों के बारे में जिससे क्वेश्चंस पूछा गया है, वे सभी क्वेश्चंस यहाँ पे रखा गया है। तो दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे, आपके लिए वेरी हेल्पफुल होगा। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।